सो हे वो सब गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी के। अब आप लोग में से काफ़ी सारे जन सोच रहे होंगे कि विवेक भाई ऐसे चश्मा वश्मा लगा के काहे एंट्री मार रहे हो, शूटिंग वूटिंग चल रही है का? <laughs> तो शूटिंग ही चल रही है यार। तो गाइस आज मैं आप लोगों को एक अच्छी सी गुड न्यूज़ देने वाला था, इसके लिए यार मैंने ऐसे मस्त चश्मा वश्मा लगा के एंट्री मारी ताकि थोड़ा सा यार वजन पड़े मेरी बातों का। अब यहाँ पे सीन ऐसा है कि गाइस कल की तारीख में मैंने काफ़ी सारे graphic card परचेस कर लिए, जो कि ये देखो भाई साहब, ये काफ़ी सारे कार्ड है यार। मतलब इसी कार्ड का अगर इतने कार्ड का ही प्राइस बताऊं ना मैं आप लोगों को तो अराउंड तीन लाख के ऊपर चला गया है। एंड साथ ही साथ में ये महंगे वाले सारे कार्ड्स हैं। एंड इसके बाद बजट गेमर्स के लिए भी यार कार्ड मैंने परचेस कर रखे हैं, जो कि ये है सोलह पचास सुपर है, आर एक्स फाइव सेवेंटी है, काफ़ी सारे कार्ड्स और भी है भाई जो कि रखे हुए। फिलहाल तो ये उनकी झलक है। अब यहाँ पे इतने सारे कार्ड मैंने क्यों परचेस किए, आखिर किस रेट पे मुझे मिले हैं ये सभी कार्ड्स, आज की इस वाली वीडियो में आप लोगों को फ्रेश अपडेट देने वाला हूँ graphic card की प्राइसेस को लेकर, क्योंकि graphic card की प्राइसेस गाइस सच में कम होने लगी यार काफी दिनों बाद। कितने सारे लोगों का यार पीसी बंद पड़ रखा था, अब फाइनली वो graphic card लगा के अपने बंद हुए पीसी में जान डालेंगे। एंड मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट विवेक, एंड आप देख रहे हो हमारा Tech community YouTube चैनल। अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है ऐसे पीसी रिलेटेड वीडियोस में तो भाई चैनल को सब्सक्राइब काहे नहीं कर लेते, जो कि बिल्कुल फ्री है। नीचे जो आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबाइए, साथ ही साथ में घंटे को भी बजाइए ताकि इस तरह की वीडियोस का मजा लेते हुए जाइए। तो राइम कर गया नहीं? <laughs> तो सबसे पहले तो यार कार्ड का स्टॉक देख लो यार, आपके भाई के पास काफ़ी सारे कार्ड्स आ चुके हैं। एंड हम आप लोगों को एक एक करके बताएंगे कि यार ये सारे कार्ड्स मैंने कितने में परचेस किए हैं। एंड अगर आप लोगों को परचेस करना है कार्ड या फिर कोई पीसी बिल्ड करवाना है तो आप हमें हमारी इंस्टाग्राम आईडी से कांटेक्ट कर सकते हो, जो कि है Tech community इंडिया, इधर फ्लैश हो रही होगी। साथ ही साथ में इंस्टा आईडी की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। एंड एक चीज़ और यार, हम ऑल ओवर इंडिया शिप करते हैं, तो अगर आप इंडिया के किसी भी काने खोपचे में बैठे हुए हो तो वहाँ से आप सिंपली यार ऑर्डर प्लेस करके अपना पीसी, ऐसा चमचमाता हुआ पीसी अपने घर पे मंगवा सकते हो। सो गाइस काफ़ी ज़्यादा बातें हो गई। अब सबसे पहले बजट कैटेगरी के कार्ड से स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जो हमारा बजट कैटेगरी का कार्ड है, एकदम मतलब बढ़िया वाला कार्ड जो कि बजट में आता है, वो है हमारा ये आर एक्स फाइव सेवेंटी, जो कि यार हमारे पास दो आया हुआ है फिलहाल के लिए। तो यार मार्केट में ज़्यादा अवेलेबल नहीं था, इसका स्टॉक ज़्यादा नहीं था, तो हमने इसको दो ही लिया, मतलब दो ही मिला हमको, बाकी हम लेना तो ज़्यादा चाहते थे बट दो ही मिला। एंड ये वाला जो कार्ड है ना, चार जीबी की वी रैम के साथ आता है। इसके बारे में भाई बताने की जरूरत नहीं, काफ़ी सारे बिल्ड्स यार इस वाले कार्ड के साथ ऑलरेडी हमने कर रखे हैं। अगर आप देखना चाहते हो तो चैनल पे जाके देख सकते हो। अब मेन प्राइस की बात करते हैं तो देखो एक टाइम था ये वाला कार्ड भाई दस से बारह हज़ार में मिल जाता था, बट अभी अगर आप इस वाले कार्ड को परचेस करने जाओगे तो ये वाला जो कार्ड है आपको उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये में मिलेगा। तो यहाँ पे फिर से क्यों चश्मा लगा लिया, उसका रीज़न ये है कि भाई अगला जो आपको कार्ड बताने जा रहा हूँ ना, लेजेंडरी कार्ड है यार बजट गेमर्स के लिए, तो इसके लिए तो चश्मा लगाना बनता ही है। तो यहाँ पे जो हमारा दूसरा graphic card है वो है ये, जो कि है सिक्सटीन फिफ्टी सुपर। अब ये वाले जो कार्ड है ना भाई, एक टाइम हुआ करता था कि गाइस आराम से यार पंद्रह हज़ार, चौदह हज़ार, तेरह हज़ार तक ये मिल जाया करते थे, बट अभी ये जो दोनों कार्ड हैं, ये आपको मतलब सोलह पचास सुपर की बात कर रहा हूँ स्पेशली ये आपको अभी कार्ड काफ़ी ज़्यादा महँगा मिलेगा। फ़िलहाल अभी इसकी प्राइस की बात करूँ तो कल मैंने इसको ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ में परचेस किया, जो कि काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है। बट यार क्या ही कर सकते हैं, अभी का मार्केट का सीन आप लोगों को पता है। तो अगर आप लोगों को ये वाला कार्ड चाहिए सिक्सटीन फिफ्टी सुपर, तो भाई इसका भी दो ही स्टॉक है हमारे पास, एक जोटेक का है एंड एक गीगाबाइट का है। तो अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो जाओ फटाफट से मैसेज करो, इससे पहले कोई और मैसेज करके ये दोनों कार्ड को ले ले। तो टोटल यहाँ पे हमारे पास तीन सिक्सटीन फिफ्टी सुपर है। यार एक जोटेक का काने खोपचे में पड़ा था तो हमको पता नहीं चला। तो टोटल तीन लोग हैं जिनको ये कार्ड मिल सकता है। जल्दी जाओ फटाफट से मैसेज करो। तो हमने जो अगला कार्ड लिया है वो है सिक्सटीन सिक्सटी सुपर गीगाबाइट का ओसी एडिशन ड्यूअल फ़ैन वाला। अब यहाँ पे उसका जो लॉट है वो अभी तक आया नहीं, बट हमने ऑर्डर कर रखा था तो वो कल हमको रिसीव हो जाएगा। एंड यहाँ पे सिक्सटीन सिक्सटी सुपर तो हमने पूरा एक बॉक्स ही मंगा लिया है। एंड इनकी जो प्राइस हमको पड़ी है वो पड़ी है forty three thousand rupees gigabyte का। तो यार फोर्टी थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ भी काफ़ी ज़्यादा ओवर प्राइस्ड है, बट क्या ही बोलूँ, आप लोग खुद ही समझ जाओ। 1660 सुपर की डिमांड भी काफ़ी ज़्यादा थी बिकॉज़ ये वाला जो कार्ड है यार माइनिंग के लिए काफ़ी दबा के यूज़ होता है बिकॉज़ इसके अंदर छः जीबी की वीरैम आती है। एंड इसका रीज़न ये है कि भाई जो इथेरियम पे डैग फाइल है ना वो फोर जीबी के ऊपर चली गई है। तो फोर जीबी वाले जो कार्ड है उससे इथेरियम नहीं माइन कर सकते लोग, हालांकि जुगाड़ उगाड़ करना पड़ता है। इसीलिए फोर जीबी के जो कार्ड्स है उसके अदर कॉइन माइन होते हैं। एंड जो हमारा सिक्स जीबी का कार्ड है उससे लोग माइन करते हैं इथेरियम जैसे कॉइन को, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। इसीलिए सिक्स जीबी वाले कार्ड है वो काफ़ी ज़्यादा रेयर एंड काफ़ी ज़्यादा महंगे मिल रहे हैं। बट फिर भी पहले के कंपैरिजन में प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा कम है। पहले यही वाला कार्ड फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक चला गया था आज से दस दिन पहले, एंड अभी फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ में आ गया है। हो सकता है आगे और कम हो। तो मैंने आपको इसका भी प्राइस बता दिया। आप चलते हैं अपने अगले कार्ड की तरफ। अब यहाँ पे जो हमारा अगला कार्ड है गाइस वो है ये 2060 RTX 2060 यहाँ पे हमारे पास आया है इनो थ्री डी का। ये टोटल तीन कार्ड आया हुआ है। अब इसकी जो प्राइस है ना, मैं आप लोगों को ये रिकमेंड करूंगा, अगर आप 1660 सुपर लेने की सोच रहे थे उसकी जगह ये ले लेना, बिकॉज ये वाला जो कार्ड है 1660 सुपर है, इसमें ज़्यादा प्राइस डिफरेंस नहीं है। दो से तीन हज़ार का प्राइस डिफरेंस आपको देखने मिल जाएगा। तो अगर आप ये वाला कार्ड लेते हो ना तो ये वाला कार्ड आपको 45 से लेके 46,000 के आसपास देखने मिल जाएगा। हालांकि इसका जो स्टॉक है वो काफ़ी ज़्यादा कम था तो फिलहाल हमको तीन ही मिल पाया, बट इसकी प्राइस मैंने आपको बता दी। अब चलते हैं यार थोड़े से महंगे वाले कार्ड की तरफ एंड देखते हैं हमने महंगे वाले कार्ड्स कौन से लिए हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पास महंगे वाले कार्ड आए हैं वो है थर्टी सिक्सटी। फिलहाल भाई दो ही आ पाया है ये, आ, एक है इनो थ्री डी का थर्टी सिक्सटी, एक है गीगाबाइट का थर्टी सिक्सटी, जो कि यहाँ पे आप देख ही सकते हो। शायद आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा या नहीं पता नहीं, बट आप देख लो। तो यहाँ पे ये दोनों महंगे कार्ड्स है गाइज एंड इनकी प्राइजेस अभी भी ज़्यादा कम नहीं हुई है, हालांकि बाकी कार्ड्स के कंपैरिजन में, बट स्टिल थोड़ी बहुत तो यार पहले से कम हुई है। एंड ये दोनों ही ड्यूअल फैन एडिशन है।
थोड़ी थोड़ी सी यहाँ पे आपको आरजीबी देखने मिल जाती है। अब प्राइजेस की बात करें तो इनो थ्री का थोड़ा सा सस्ता है। एंड हाँ ये जो यार गीगाबाइट वाला है, ये ट्रिपल फ़ैन एडिशन है। तो ये वाला कार्ड इससे थोड़ा सा महँगा है, इसके लिए आपको पंद्रह सौ एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। अब ये जो इनो थ्री का थर्टी सिक्सटी हमको पड़ा है, ये सिक्सटी थ्री थाउज़ेंड में पड़ा है, जो कि अभी भी काफ़ी ज़्यादा महँगा है। अब ये वाला जो कार्ड है, ये हमको पड़ा है सिक्सटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ के आसपास। तो देख लेना, अगर आप लोग थर्टी सिक्सटी लेने में इंटरेस्टेड हो तो एक बार आप आपका भी ऑफलाइन मार्केट चेकआउट कर सकते हो। हो सकता है भाई आपके यहाँ ये वाला कार्ड आपको सस्ता मिल जाए, तो जहाँ से भाई सस्ता मिले उठा लो, बिकॉज़ क्या पता यार कब प्राइजेस बढ़ जाए और हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में कम भी हो जाए। एंड इसके बाद जो हमारा सबसे महँगा कार्ड है वो है भाई ये एमएसआई का थर्टी सेवेंटी सुप्रीम एक्स। भाई ये वाला कार्ड है ना, मतलब जो दिल को छू जाता है यार। अगर आप लोगों का कहीं झगड़ा वगड़ा हुआ है और आप पीट के भी आ रहे हो ना, तो यार ये वाला कार्ड देख के आपका दिल है ना खुश हो जाएगा। <laughs> बहुत गंदा जोक था, क्योंकि यार इसके अंदर जो मतलब आरजीबी भर भर के मिलती है, साथ ही साथ में ट्रिपल फ़ैन एडिशन एंड काफ़ी ज़्यादा कूल रन करता है यार। एंड पर्सनली ये वाला कार्ड यार मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इससे ऐसे लगाव हो गया भाई, मतलब गले लगाने का मन करता है इसको। काफ़ी ज़्यादा बड़ा और हैवी कार्ड भी है। तो इसकी प्राइस की बात कर लेते हैं गाइस, फाइनली ये वाला कार्ड वन लाख ट्वेंटी थाउज़ेंड में मिला है। I know काफ़ी ज़्यादा महँगा है, बट एक टाइम पे ये वाला कार्ड आप लोगों को एक लाख तीस हज़ार के ऊपर मिल रहा था, प्लस पे मिल रहा था, अभी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड में मिला है। तो ये था सबसे महँगा कार्ड। हालाँकि मैंने सोचा थर्टी एट्टी मंगा लेते हैं, बट यहाँ पे थर्टी एट्टी वाला सीन ऐसा था कि यार थर्टी एट्टी का ज़्यादा डिमांड नहीं है मेरे यहाँ स्पेशली। एंड जो हमारे पास सबसे सस्ता कार्ड है वो है ये सिक्सटीन फिफ्टी। अब ये है इनो थ्री डी का सिंगल फ़ैन एडिशन। हालाँकि ये एकदम बजट वाला कार्ड है, इसके अंदर आप लोगों को प्राइस ड्रॉप देखने नहीं मिल रहा है, वो क्यों पता नहीं मुझे। ये जितने में पहले मिल रहा था उतने में ही अभी भी मिल रहा है। तो ये काफ़ी सैड बात है यार बजट गेमर्स के लिए, मतलब ज़्यादातर कार्ड मार्केट में अवेलेबल नहीं है। एंड यहाँ पे टेन फिफ्टी टी आई का भी प्राइस कम नहीं हुआ है। तो ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आ रही है कि यार सस्ते वाले कार्ड क्यों नहीं कम हो रहे, मतलब एकदम सस्ते होने चाहिए सस्ते वाले कार्ड भी, ताकि यार हमारे बजट गेमर्स का भी कुछ भला हो सके। एंड यहाँ पे आप लोगों को यार as a friend, as a भाई कुछ सजेशंस देना चाहूँगा। देखो सीन ऐसा है कि हो सकता है मार्केट में आने वाले कुछ दिनों में प्राइजेस और कम हो, तो अगर आप रुक सकते हो ना, थोड़ा बहुत और होल्ड कर सकते हो अपने आप को, अपने अंदर के गेमर को और होल्ड करके रख सकते हो, तो थोड़ा दिन और रुक जाना हो सकता है, प्राइजेस और कम हो जाए, तब आप लोगों को यार ये वाले कार्ड और भी सस्ते में मिल सकते हैं। एंड ये जो मैंने प्राइजेस बताई है ये कल की प्राइजेस है, आने वाले दिनों में यार क्या प्राइजेस होंगी इसका कोई आइडिया नहीं है। एंड गाइज एक चीज़ और बताना चाहता हूँ यार, सीपीयू का भी शॉर्टेज चल रहा है मार्केट में, स्पेशली एएमडी के सीपीयू का यार, जो कि होना नहीं चाहिए था। बताओ, मतलब पहले कार्ड, फिर भाई सीपीयू, अब आगे पता नहीं किस चीज़ का शॉर्टेज होगा। तो काफ़ी ज़्यादा गंदा सीन मतलब हो रखा है मार्केट में। एंड uh, इतना ही था इस वाली वीडियो के लिए। अगर आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एंड आप लोग चाहो तो कमेंट सेक्शन में कुछ प्यारा सा कमेंट भी छोड़ के जा सकते हो। तो बस मैं भी मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। यहाँ तक देखने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।
Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be To show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're.